अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ जी सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आप सबकी दुआओं से बहुत अच्छी हूँ और बहुत खुश हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। टाइटल देख के आप लोगों को पता लग गया होगा तो finally it's a good news. Yes I am expecting अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा लेट यहाँ पे आके शेयर कर रही हूँ बट मेरा अभी भी कोई इरादा नहीं था गाइस कि मैं जो है ना वो बिल्कुल एंड पे जाके शेयर करूँगी, बट आप लोग मुझे इतने दिल से इतनी अपनाइयत से देखते हैं। Thank you so much everyone कि आप लोग मुझे इतना प्यार दिखाते हैं। आप लोगों ने नोट करना स्टार्ट कर दिया था कि आपकी चीक्स गोलू मोलू हो रही हैं और आपका नोज स्वेल होने लग गया है, आपकी यहाँ पे लाइंस आने लग गई हैं, आपका नेक कलर चेंज हो रहा है और भी बहुत सी चीज़ें, आपका टमी नज़र आ रहा है। You are definitely expecting but you are not exposing, आपको मैं बता नहीं, बट you are not exposing. तो बस यार बहुत से रीज़न होते हैं, हर चीज़ के पीछे जो है ना वो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ जुड़ा होता है। और मेरी प्रेगनेंसी जो है वो इतनी स्मूथ नहीं रही है, तो मुझे बहुत सारे जो है वो मसले मसाइल भी देखने पड़े हैं, बहुत सी चीज़ें भी देखनी पड़ी हैं, वो इंशाअल्लाह ताला मैं आगे जाके आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो मेरा जो है ना वो अभी सेकंड ट्राइमेस्टर चल रहा है, लेकिन फिर भी मैंने आप लोगों को जो है वो जल्दी बता दिया है, बहुत ज़्यादा लेट नहीं किया, वरना मेरा था कि मैं थर्ड ट्राइमेस्टर में जाके फिर मैं आप लोगों को बताऊंगी। लेकिन फिर भी गाइज आप लोगों से इतनी प्यार है, इतने मोहब्बत है, आप लोग इतने कमेंट्स कर रहे थे, इतने ज़्यादा मैसेजेस आ रहे थे और हर वीडियो के नीचे एक कमेंट होता था are you pregnant, are you expecting. तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर कर दी जाए, बहुत से लोगों को सरप्राइज भी मिला होगा। वो लोग जो मेरे बहुत क्लोज हैं सिर्फ वही लोग जानते हैं स्टिल अभी तक, और बहुत से लोगों को इस वीडियो देख के पता लग रहा होगा, मेरे खानदान या मेरी फैमिली में या मेरी फ्रेंड्स में भी, मेरी बहुत सी दोस्तों को भी अभी वीडियो देख के पता लग रहा होगा, जिनसे भले मेरी डेली बात होती है या डेली बात नहीं भी होती, मैंने नहीं बताया था सब लोगों को। और स्टार्टिंग में आपकी जो डॉक्टर होती है वो भी ये रिकमेंड करती है कि आपका फर्स्ट ट्राइमेस्टर गुजर जाए फिर आप अपनी गुड न्यूज़ जो है वो शेयर कर सकते हैं। लेकिन मैं जो है ना वो ऐसी बंदी हूँ कि बहुत कम लोगों से जो है ना वो अपनी चीज़ें शेयर करती हूँ। पहले मैं बहुत करती थी, सबको सब बता देती थी, लेकिन अभी मुझे हर चीज़ की समझ आती आ जा आ गई है। बंदा जैसे जैसे बड़ा होता है ना उसको हर चीज़ के बारे में पता लग जाता है। तो अभी मैं बहुत कम जो है ना वो अपनी चीज़ या अपनी कोई बात किसी से शेयर करती हूँ, अपने दिल में ही वो बात रखती हूँ। तो I am sorry YouTube family, थोड़ा सा लेट बता रही हूँ, I am sorry मेरी सारी फ्रेंड्स को और जो भी मेरे क्लोज हैं जिनको मैंने अभी तक नहीं बताया और मैंने डायरेक्टली किसी को बताया भी नहीं है, सबको किसी ना किसी के थ्रू पता चला है और बहुत कम लोगों के साथ मैंने अपनी गुड न्यूज़ सबको किसी ना किसी के थ्रू पता चला है, मैंने बहुत कम लोगों को बताया हुआ था और अभी तो सबको पता लग गया होगा। तो आप सब लोगों ने कमेंट्स में माशाल्लाह ज़रूर कहना है, मुझे बहुत सी दुआएं देनी हैं और आने वाले बेबी के लिए भी बहुत सारी दुआ की ज़रूरत है। और बस मैंने इस पूरी प्रेगनेंसी में जब जब मुझे याद आया मैंने यही दुआ मांगी कि अल्लाह पाक हर उस बे औलाद को औलाद दे जिसके पास औलाद नहीं है, सेहतमंद औलाद दे, तंदुरुस्ती वाली औलाद दे, माँ को भी सेहत दे, बच्चे को भी सेहत दे, और जिनके घर में औलाद नहीं है अल्लाह पाक सबको औलाद की नेमत से जो है वो नवाजे। जैसे ही मेरी शादी हुई थी उसके बाद मेरे पास कमेंट्स, क्वेश्चन आना स्टार्ट हो गए थे। लेकिन जब वो शुरू वाला टाइम होता है ना, जब आपको पता लगता है यू आर एक्सपेक्टिंग, तो मैं कहती हूँ कि उस वक्त तो कुछ पता ही नहीं होता कि मतलब क्या हो गया अचानक, और मतलब इतने सवाल होते, इतने सवाल होते हैं गाइस के मैं उस वक्त मुझे नहीं समझ आई, बहुत मिक्स फीलिंग्स थी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। अच्छा, मेरे लिए ना ये मतलब सरप्राइज ही कह लें अल्लाह पाक की तरफ से, और बस जब अल्लाह पाक ने किसी को कुछ देना हो, नवाजना हो, सबकी बहुत मेहरबानी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शादी के बाद इंसान की बेबी के साथ फैमिली कंप्लीट हो जाती है और अल्लाह पाक ने मुझे इस लायक समझा कि मुझे खुशी नवाजी। अल्लाह पाक हर किसी को ये खुशी दे, आमीन आमीन। और जब मुझे नहीं पता था कि मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ, मेरी तबीयत डाउन थी और मैं आपको स्टोरी बताती हूँ, चलें ठीक है, कि कहाँ से स्टोरी शुरू हुई। जो कॉम्प्लिकेशंस है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगी, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में क्या मेरे साथ प्रॉब्लम हुई। यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ कि इस खुशी का आगाज़ जो है वो किस तरीके से हुआ, मुझे कैसे मिली। प्रॉपर अभी तक मैंने किसी के साथ नहीं शेयर की हुई, जो भी है वो सब यहीं पे आके सुन रहे होंगे क्योंकि इतनी लंबी डिटेल में बात ही नहीं हुई किसी से, तो सब लोग इसी वीडियो में सुन लेंगे कि कैसे कैसे चीज़ें। अच्छा जी, स्टोरी टाइम। स्टोरी कहाँ से शुरू होती है? स्टोरी शुरू होती है ये आ, कि मुझे मेरी डेट जो है ना वो मिस होने लग गई थी और उससे ये हुआ था कि जैसे पिछले मंथ मेरी डेट मिस हुई थी, लेकिन कुछ टाइम बाद मेरी डेट आ गई थी, मुझे नॉर्मली पीरियड्स हो गए थे। नेक्स्ट मंथ फिर ये इशू हुआ कि मेरी डेट हमेशा पीछे की तरफ जाती है, कभी भी आगे की तरफ नहीं जा रही थी। मैंने कहा शायद इस मंथ भी जो है ना वो आ जाए, तीन चार दिन बाद आ जाए, लेकिन ना तकरीबन दस दिन गुजर गए और मुझे पेन डेली होता था, हल्का हल्का पेन, हल्का हल्का। दो दिन ना मुझे बहुत ज़्यादा पेन होने लग गया, तो मैंने अपनी सासू माँ से डिस्कस किया और अपने हस्बैंड से डिस्कस किया। उसने कहा कि डॉक्टर को उन्होंने कहा चेक करवा लो। सबने मुझे यही कहा कि मे भी कोई इशू ना हो गया हो पीरियड्स का या कुछ भी हो सकता है। अच्छा, सबको ये नहीं था कि मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ या कुछ ऐसा था, मुझे भी ऐसा नहीं था कि मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ। मैंने कहा शायद कोई इशू हो गया हो, क्योंकि पहले भी पीरियड्स का इशू हुआ था शादी से पहले, तो मैंने कहा शायद इस तरीके का कोई इशू हो गया हो, हार्मोनल प्रॉब्लम हार्मोनल प्रॉब्लम वगैरह ना हो गई हो। और मेरी सासू माँ जो है वो भी यही समझ रही थी कि मतलब अगर मत प्रेगनेंसी होती तो साथ पेन क्यों हो रहा होता ना, मतलब ऐसा तो नहीं होता। तो हम लोगों ने कहा कि चलो डॉक्टर से पूछ लेते हैं, कंसल्ट कर लेते हैं। हम लोग डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने मुझसे पूछा कि कितने डेज गुजरे हैं, आपने चेक किया है घर पे? तो मैंने उनसे पूछा क्या चेक करना था, तो she was like कि आपने चेक किया है कि आपको जो है वो प्रेगनेंसी तो नहीं है। मैं और अम्मी दोनों एक दूसरे को देखने लगे, हमने कहा नहीं। तो उसने बोला ये तो कॉमन है, अगर डेट मिस हो रही है और जो है ना वो आपको पेन भी हो रहा है। मैंने कहा डेट मिस होती तो मैं चेक कर लेती, लेकिन मुझे डेली हल्का हल्का पेन था, मुझे था कि मतलब पता नहीं क्यों पेन हो रहा है और दो दिन से मुझे ज़्यादा था तो मैं चेक करवाने के लिए आ गई। तो उसने बोला कि चलो कोई नहीं, अभी हम टेस्ट कर लेते हैं और पता लग जाएगा। तो उन्होंने जैसे ही टेस्ट किया तो टेस्ट आया जी पॉजिटिव और मैंने घर तो चेक किया नहीं था। तो मैं और मैं और अम्मी एक दूसरे को देखने लग गए और एक दूसरे को मतलब अम्मी ने मुझे मुबारक दी, मैंने अम्मी को मुबारक दी कि हम लोग तो बस चेक करवाने आए थे कि मतलब ये तो पता था कि अम्मी ये कहती कि किसी किसी को दर्द होता है कि जो है डेट मिस हो जाए, लेकिन तुम्हें ज़्यादा दर्द हो रहा है तो हम चेक करवा लेते हैं क्योंकि प्रेगनेंसी में पीरियड्स का हल्का हल्का पेन, क्रैम्प पेन जो है ना वो होता रहता है। लेकिन थोड़ा ज़्यादा था तो हमने यही समझा कि चेक करवा लेते हैं। तो मेरे हस्बैंड तो उस वक्त जॉब पे गए हुए थे, मैं, अम्मी और अब्बू जो है वो चेक करवाने के लिए गए। तो हम लोग जैसे बाहर निकले तो अब्बू ने हमसे पूछा तो अम्मी ने अब्बू को बता दिया कि जो है वो पॉजिटिव आई है। अब्बू ने मुबारक दी, अम्मी ने मुझे दी। और मुझे यकीन करें उस वक्त कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि मतलब कैसे हो गया और जल्दी हो गया है या फिर मतलब क्या मेरी जो उस वक्त फीलिंग्स थी ना, देखिए मैं अभी भी उस चीज़ को रिकॉल कर रही हूँ ना तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। तो पर मैं अम्मी अब्बू को देख के इतना ज़्यादा खुश थी, इतना ज़्यादा खुश, कितने ज़्यादा खुश थी। मैंने कहा अल्लाह मियाँ तेरा लाख लाख शुक्र है, अल्लाह पाक ने हमें भी ये खुशी दिखाई है। और वसीम के बाद हमारे घर में कोई है भी नहीं वसीम। तो अम्मी अब्बू की आंखों में आंसू भी आ गए, मैं भी उस वक्त थोड़ा सा इमोशनल हो गई। तो वसीम को हमने बताया था हम लोग जा रहे हैं डॉक्टर के पास चेक करवाने के लिए जा रहे हैं क्योंकि मुझे सुबह में थोड़ा ज़्यादा पेन हो रहा था। तो वसीम ने कहा कि आप जाओ चेक करवा के आ जाओ। अच्छा वसीम का रिएक्शन क्या था वो मैं आपको दिखाती हूँ। मैंने टेक्स्ट पे बता दिया था अम्मी और किसी से भी सब्र नहीं हो रहा था, मुझसे भी सब्र नहीं हो रहा था, मैंने डायरेक्ट मैसेज कर दिया और क्या रिएक्शन था वो मैं आपको भी दिखाती हूँ। हम लोग गए तो वसीम की सबसे पहले हमें कॉल आई, आ गए। मैंने कहा हाँ ऐसे आए हैं। उन्होंने कहा कि जो है ना वो आप चेक करवा लो, मे बी जो है ना वो आपने आप एक्सपेक्ट ना कर रही हो। तो वसीम ने बोला कि अच्छा वाकई? तो मैंने कहा कि हाँ अभी रिपोर्ट दी है, रिपोर्ट आती है तो फिर मैं आपको मैसेज करती हूँ और फिर मैं आपको उनका मैसेज दिखाती हूँ। अच्छा ये वसीम का मैसेज था। हम लोग गए थे सुबह में और मैंने घर आके वसीम को मैसेज किया कि आते वक्त एक किलो गुलाब जामुन ले आन लेकर आना। तो उन्होंने कहा खैरियत। मैंने कहा समझ जाओ वाकई हाँ। तो बस फिर जो है वो ये उनका रिएक्शन था। अच्छा हम लोग सारे इतने सरप्राइज थे, इतने खुश थे कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। और ना मुझे मतलब थोड़ी सी शर्म सी भी आ रही थी, अजीब सा मतलब पता नहीं कि मेरी तो फीलिंग्स ही नहीं मुझे समझ आ रही। स्टिल मैं वीडियो बना रही हूँ, मुझे शर्म आ रही है कि मतलब पता नहीं शर्म भी आ रही है ये क्या है क्या नहीं। ये चीज़ छुपाने वाली तो है नहीं, कुछ टाइम बाद तो सबको ही पता लग जाएगा। अभी सबको पता लगने लग गया, गोलू मोलू सी बन गई हूँ, यहाँ से भी यहाँ से भी यहाँ से भी। तो बस फिर टाइम गुजरता गया अल्हम्दुलिल्लाह। और कॉम्प्लिकेशंस मेरे फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हुई थी, क्या कॉम्प्लिकेशंस हुई थी अगर इसी वीडियो में सब बताने लग गई तो वीडियो इतनी लंबी हो जानी है कि आप लोगों ने बोर हो जाना है। तो फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर की जो भी मेरी प्रॉब्लम हुई थी, थोड़ी बहुत ब्लीडिंग हुई थी, वो मैं आप लोगों को इंशाअल्लाह ताला इसी वीडियो के पार्ट टू में बता दूंगी। पार्ट वन में हम अपनी प्रेगनेंसी के बारे में ही रहने देते हैं और बहुत अच्छी फीलिंग्स हैं, बहुत खुश हूँ मैं अल्हम्दुलिल्लाह। जितना भी अल्लाह का शुक्र करूँ उतना कम है। वसीम के बाद हमारे घर में भी अम्मी अब्बू कहते हैं कि कोई बेबी आएगा खिलाएंगे, क्योंकि वसीम अकेले हैं। आप लोग अक्सर पूछते हैं वसीम के कोई भाई है बहन है, नहीं जी, वसीम इकलौते हैं और बस आगे हमारी फैमिली कंप्लीट होगी। अल्लाह पाक सबकी फैमिली कंप्लीट करे। ये वसीम का रिएक्शन था, अम्मी अब्बू का रिएक्शन मैंने बता दिया। फिर मैंने अपनी मामा को कॉल करके जो है वो बताया, मामा बहुत खुश हुई। फिर सब आए, मिठाई वगैरह खाई सबने और फिर मामा ने पापा को बता दिया और बस इसी तरीके से अब तो अल्हम्दुलिल्लाह सबको पता है। बस अल्लाह पाक ने खैर खैरियत का टाइम लेके आए, जो भी एक्सपेक्ट करी हैं अल्लाह मियाँ उनके लिए आसानियाँ पैदा करे। अल्लाह पाक जिनके औलाद नहीं है उनको नेक और जो है ना वो तंदुरुस्त वाली जो है ना वो औलाद अता फरमाए, आमीन आमीन। मेरे लिए भी आप लोगों ने बहुत सी दुआ करनी है कि आगे वाला जो टाइम है वो खैर खैरियत से आए और अल्लाह पाक जो है मुझे, मेरे घर वालों को, मेरे आने वाली बेबी को, सब मुझे, मेरी बेबी को, मेरे घर वालों को नज़र की, हसद की आग से बचाए और इन चीज़ों पे बहुत जल्दी नज़र भी लग जाती है, इसीलिए मैंने बहुत लेट एक्सपोज किया। आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में माशाल्लाह माशाल्लाह ज़रूर कहना है और सब जो जिनकी औलाद नहीं है उनके लिए दुआ भी करनी है और मेरे लिए ख़ास दुआ करिएगा कि अल्लाह पाक जो है मुझे अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और हमेशा जो है ना उसी तरीके से अल्लाह पाक सबको खुशियाँ अता फरमाए। फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।